प्रिय विद्यार्थियों, नमस्कार। आशा है कि आप स्वस्थ व प्रसन्न होंगे। हम ये जानते हैं कि जीवों में आश्चर्यजनक विभिन्नता होने के बावजूद इनके रासायनिक संगठन व उपापचयी अभिक्रियाओं में असाधारण समानताएं मिलती हैं। जीव ऊतकों में मिलने वाले सभी कार्बनिक यौगिक जैव अणु कहलाते हैं। ये जैव अणु जैव ऊतकों की रासायनिक संरचना व कार्यविधि में अत्यंत महत्वपूर्ण व अपरिहार्य हैं। जीवों में अमीनो अम्ल, एकल सैकराइड्स, द्विसैकराइड्स, बहुसैकराइड्स शर्कराएं, वसा, अम्ल, ग्लिसरॉल, न्यूक्लियोटाइड, न्यूक्लियोसाइड्स व नाइट्रोजन क्षार जैसे कुछ कार्बनिक यौगिक मिलते हैं। इन जैव ऊतकों के रासायनिक संगठन में विभिन्न जैव अणुओं के अध्ययन में आज के सत्र में हमारे अधिगम उद्देश्य इस प्रकार रहेंगे। बृहत जैव अणु लिपिड का विस्तृत अध्ययन करना, प्रोटीन की संरचना, प्रोटीन के प्रकार व प्रोटीन के कार्यों का अध्ययन करना, पॉलीसैकेराइड्स की संरचना, इनके विभिन्न प्रकार व कार्यों का अध्ययन करना, न्यूक्लिक अम्ल की संरचना, इनके विभिन्न प्रकार व कार्यों का अध्ययन करना। इसके साथ साथ हम चाहेंगे कि आप में कला कौशल, वैज्ञानिक दृष्टिकोण, जिज्ञासु प्रवृत्ति और अवलोकन कौशल का विकास हो। हम ये भी चाहेंगे कि जीव विज्ञान के अध्ययन में अर्जित ज्ञान को आप दैनिक जीवन में सहसंबंधित करें और उसको अनुप्रयोग में लाएं। इस प्रकार से हम ये चाहेंगे आज के सत्र के अधिकम उद्देश्यों को। जैव ऊतकों के रासायनिक विश्लेषण के दौरान प्राप्त अम्ल में घुलनशील भाग में पाए जाने वाले सभी यौगिकों की एक सामान्य विशेषता है कि इनका अणुभार आठ डाल्टन से लगभग 800 डाल्टन के आसपास होता है। अम्ल अविलेय अंश में केवल चार प्रकार के कार्बनिक यौगिक जैसे प्रोटीन, न्यूक्लिक अम्ल, पॉलीसैकेराइड्स व लिपिड्स मिलते हैं। लिपिड्स के अतिरिक्त इस श्रेणी के यौगिकों का अणुभार दस हज़ार डाल्टन या इसके ऊपर होता है। इस कारण जैव अणु अर्थात जीवों में मिलने वाले रासायनिक यौगिक दो प्रकार के होते हैं। एक वे हैं जिनका अणुभार एक हज़ार डाल्टन से कम होता है, उन्हें सामान्यतया सूक्ष्म अणु या सूक्ष्म जैव अणु कहते हैं, जबकि जो अम्ल अविलेय अंश में पाए जाते हैं उन्हें बृहत अणु या बृहत जैव अणु कहते हैं।
विद्यार्थियों, लिपिड्स के अतिरिक्त अविलेय अंशों में पाए जाने वाले अणु बहुलक पदार्थ होते हैं। क्या आपको पता है कि लिपिड्स जिनके अणुभार 800 डाल्टन से अधिक नहीं होते, वे अम्ल अविलेय अंश या बृहत आणविक अंश की श्रेणी में क्यों आते हैं? वास्तव में लिपिड्स कम अणुभार के यौगिक होते हैं, वे ऐसे ही नहीं मिलते, बल्कि कोशिका झिल्ली और दूसरी झिल्लियों में पाए जाते हैं। जब हम ऊतकों को पीसते हैं तब कोशिकीय संरचना विघटित हो जाती है। कोशिका झिल्ली व अन्य दूसरी झिल्लियाँ टुकड़ों में विखंडित हो जाती हैं और पुटिका बनाती हैं, जो जल में घुलनशील नहीं है। इस कारण से इन झिल्लियों के पुटिका के रूप में टुकड़े अम्ल अविलेय भाग के साथ पृथक हो जाते हैं, जो बृहत आणविक अंश का भाग होते हैं। सही अर्थ में लिपिड्स बृहत अणु नहीं है। अम्ल विलेय अंश वास्तव में कोशिका द्रव्य संगठन का भाग है। कोशिका द्रव्य व अंगकों के बृहत अणु अम्ल अविलेय अंश होते हैं। ये दोनों आपस में मिलकर जैव ऊतकों या जीवों का संगठन बनाते हैं। संक्षेप में, यदि जीव ऊतकों में पाए जाने वाले रासायनिक संगठन को बाहुल्यता की दृष्टि से श्रेणीबद्ध किया जाए तो हम पाते हैं कि जीवों में पानी अर्थात जल सबसे सर्वाधिक बाहुल्यता से मिलने वाला रसायन है। आप स्क्रीन पर प्रदर्शित इस तालिका में देख सकते हैं, जल कुल कोशिकीय भार का 70 से 90 प्रतिशत है, प्रोटीन 10 से 15 प्रतिशत, कार्बोहाइड्रेट 3 प्रतिशत, लिपिड 2 प्रतिशत, न्यूक्लिक अम्ल 5 से 7 प्रतिशत तथा आयन 1 प्रतिशत हैं। इस प्रकार हम देखते हैं कि जीव में सर्वाधिक प्रचुर रसायन जल है। एक अत्यंत महत्वपूर्ण संरचनात्मक व कार्यात्मक जैव अणु प्रोटीन है। प्रोटीन पॉलीपेप्टाइड होते हैं। ये अमीनो अम्ल की रेखीय श्रृंखला होती है जो पेप्टाइड बंधों से जुड़ी होती है। प्रत्येक प्रोटीन अमीनो अम्ल का बहुलक है। अमीनो अम्ल 20 प्रकार के होते हैं, जैसे alanine, cysteine, proline, tryptophan, lysine आदि। आप देखिए स्क्रीन पर ग्लाइसिन, एलेनिन तथा सेरीन के चित्र प्रदर्शित किए गए हैं। प्रोटीन समबहुलक नहीं है बल्कि विषम बहुलक होते हैं। एक समबहुलक एक एकलक की कई बार आवृत्ति के कारण बनता है।
अमीनो अम्ल के बारे में ये जानकारी अत्यंत महत्वपूर्ण है कि कुछ अमीनो अम्ल स्वास्थ्य के लिए अत्यंत आवश्यक होते हैं और इनकी आपूर्ति खाद्य पदार्थों के द्वारा होती है। इस प्रकार हम देखते हैं कि आहार की प्रोटीन इन आवश्यक अमीनो अम्ल की स्रोत होती है। इस प्रकार से अमीनो अम्ल अनिवार्य या अनअनिवार्य हो सकते हैं। अनअनिवार्य अमीनो अम्ल वे होते हैं जो हमारे शरीर में बनते हैं, जबकि हम अनिवार्य अमीनो अम्ल को आपूर्ति अपने खाद्य पदार्थ से करते हैं। प्रोटीन जीवों में बहुत सारे कार्य करते हैं। इनमें कुछ पोषकों के, कोशिका झिल्ली से होकर अभिगमन करने के तथा कुछ संक्रामक जीवों से बचाने में सहायक होते हैं और कुछ प्रोटीन एंजाइम के रूप में भी पाए जाते हैं। आप स्क्रीन पर प्रदर्शित तालिका में कुछ प्रोटीन के कार्य देख सकते हैं। कोलेजन एक अंतरकोशिकीय भरण पदार्थ है। ट्रिप्सिन एक एंजाइम है। इंसुलिन एक हार्मोन है। प्रतिजीव संक्रमण से लड़ता है। प्रतिजीव अर्थात एंटीबायोटिक, ये संक्रमण से लड़ता है। ग्राही विभिन्न संवेदी ग्रहण के कार्य जैसे सूंघना, स्वाद आदि का कार्य करता है। G L U T four protein glucose का कोशिका में परिवहन का कार्य करता है। प्राणी जगत में सर्वाधिक प्रचुरता में मिलने वाला प्रोटीन कोलेजन है तथा संपूर्ण जैवमंडल में सर्वाधिक प्रचुरता से मिलने वाला प्रोटीन रूबिस्को नामक एंजाइम है। ये दोनों आप अवश्य याद रखें, परीक्षा की दृष्टि से अत्यंत महत्वपूर्ण है। अम्ल अविलेय भाग में दूसरे श्रेणी के बृहत अणुओं की तरह पॉलीसैकेराइड्स अर्थात कार्बोहाइड्रेट्स भी पाए जाते हैं। ये कार्बोहाइड्रेट या पॉलीसैकेराइड्स शर्करा की लंबी श्रृंखला होती है। यह श्रृंखला सूत की तरह है, कपास के रेशे की तरह विभिन्न प्रकार के एकल सैकेराइड से मिलकर बने होते हैं। उदाहरण के लिए सेलुलोज एक बहुलक पॉलीसैकेराइड होता है जो एक प्रकार के मोनोसैकेराइड जैसे ग्लूकोज का बना होता है। सेलुलोज एक समबहुलक है, इसका एक परिवर्तक रूप स्टार्च है या मंड है। ये सेलुलोज से भिन्न होता है, लेकिन यह पादप ऊतकों में ऊर्जा भंडार के रूप में मिलता है। प्राणियों में एक अन्य परिवर्तित रूप होता है जिसे ग्लाइकोजन कहते हैं। इनुलिन फ्रैक्टोज का बहुलक है। स्क्रीन पर देखिए, एक पॉलीसैकेराइड श्रृंखला जैसे ग्लाइकोजन का दाहिना सिरा अपचायक व बायां सिरा अनअपचायक कहलाता है। ये शाखायुक्त होती है जो स्क्रीन पर दिखाए गए व्यंग्य चित्र अर्थात कार्टून जैसी दिखाई देती है। कार्बोहाइड्रेट्स के एक रूप मंड में द्वितीय कुंडलीदार संरचना मिलती है। जब हम मंड का परीक्षण करते हैं तो आपने देखा होगा कि ये आयोडीन के साथ नीला रंग देता है, जबकि हम जब सेलुलोज के साथ इस परीक्षण को करते हैं तो नीला रंग प्राप्त नहीं होता। क्या आप जानते हैं कि ऐसा क्यों होता है? वास्तव में मंड में आयोडीन अणु इसके कुंडली भाग से जुड़े होते हैं और आयोडीन अणु मंड से जुड़कर नीला रंग देते हैं, जबकि सेलुलोज में ये जटिल कुंडलियां नहीं मिलने के कारण आयोडीन इसमें प्रवेश नहीं कर पाता है, अतः नीला रंग नहीं देता है। आपने कपास या रुई को देखा होगा या किसी सूती वस्त्र के धागे को खोलकर आप देखिए, इसमें पतले पतले रेशे या महीन धागे से दिखाई पड़ते हैं। क्या आप जानते हैं कि ये किस रसायन से बने हुए हैं? इसी प्रकार आप प्रारंभ से ही कागज़ का प्रयोग करते आए हैं। ये कागज़ किस रसायन से बना होता है, क्या अभी कभी सोचा है आपने? दरअसल में ये सभी सेलुलोज से बने होते हैं। पादप कोशिका भित्ति सेलुलोज की बनी होती है। पौधों की लुगदी से कागज़ बनता है जो कि रासायनिक रूप से सेलुलोज होता है। रुई के धागे भी सेलुलोज के बने होते हैं और सूती वस्त्र तो बनता ही कपास या रुई से है। प्रकृति में बहुत सारे जटिल पॉलीसैकेराइड्स मिलते हैं। ये अमीनो शर्करा व रासायनिक रूप से परिवर्तित शर्करा जैसे ग्लूकोसामीन, एन-एसिटाइल ग्लूकोसामीन आदि से मिलकर बने होते हैं। विद्यार्थियों, क्या आप जानते हैं कि आर्थ्रोपोडा यानी जो कीट वर्ग है, इनके बाह्य कंकाल जटिल सैकेराइड्स काइटिन से बने होते हैं। ये जटिल पॉलीसैकेराइड्स अधिकतर समबहुलक होते हैं। दूसरे प्रकार का एक बृहत अणु जो किसी भी जीव ऊतक के अम्ल अविलेय अंश में मिलता है उसे न्यूक्लिक अम्ल कहते हैं। ये न्यूक्लिक अम्ल पॉलीन्यूक्लियोटाइड्स होते हैं। ये पॉलीसैकेराइड्स व पॉलीपेप्टाइड के साथ समाविष्ट होकर किसी भी जीव, ऊतक या कोशिका का वास्तविक बृहत आणविक अंश बनाता है। न्यूक्लिक अम्ल न्यूक्लियोटाइड से मिलकर बने होते हैं।
स्क्रीन पर आप इस चित्र को ध्यान से देखिए। एक न्यूक्लियोटाइड तीन भिन्न रासायनिक घटकों से मिलकर बना होता है। पहला विषम चक्रीय यौगिक, दूसरा मोनोसैकेराइड व तीसरा फॉस्फोरिक अम्ल या फॉस्फेट होता है। अब आप स्क्रीन पर इस चित्र को देखिए। न्यूक्लिक अम्ल में विषम चक्रीय यौगिक नाइट्रोजन क्षार जैसे एडेनिन, गुआनिन, यूरेसिल, साइटोसिन और थाइमिन होते हैं। एडेनिन व गुआनिन प्रतिस्थापित प्यूरिन हैं तथा यूरेसिल, साइटोसिन और थाइमिन प्रतिस्थापित पिरिमिडीन हैं। इन विषम चक्रीय वलय को क्रमशः प्यूरिन व पिरिमिडीन कहते हैं। आप फिर से स्क्रीन पर देखिए। पॉलीन्यूक्लियोटाइड में मिलने वाली शर्करा या तो राइबोज अर्थात मोनोसैकेराइड पेंटोज होती है या डीऑक्सीराइबोज होती है। जिस न्यूक्लिक अम्ल में डीऑक्सीराइबोज मिलता है उसे डीऑक्सीराइबो न्यूक्लिक अम्ल अर्थात डीएनए कहते हैं और जिसमें राइबोज मिलता है उसे हम राइबो न्यूक्लिक अम्ल या आरएनए कहते हैं। प्रिय विद्यार्थियों, आज हमने जो कुछ भी सीखा है उसकी एक बार हम पुनरावृत्ति कर लेते हैं। जीव तंत्रों में केवल तीन प्रकार के बृहत अणु जैसे प्रोटीन, न्यूक्लिक अम्ल व पॉलीसैकेराइड्स या बहुसैकेराइड्स मिलते हैं। लिपिड्स झिल्ली से संबंधित होने के कारण बृहत आणविक अंश में रहते हैं। जैव बृहत अणु बहुलक होते हैं, वे विभिन्न घटकों से बने होते हैं। न्यूक्लिक अम्ल आनुवंशिक द्रव्य की कोशिका भित्तियों के रूप में कार्य करता है। बहुसैकेराइड्स पौधों, कवकों व संधिपादों के बाह्य कंकाल के घटक हैं। ये ऊर्जा के संचित रूप जैसे स्टार्च व ग्लाइकोजन में भी मिलते हैं। प्रोटीन विभिन्न कोशिकीय कार्यों में सहायता करते हैं। उनमें से कुछ एंजाइम्स, प्रतिरक्षी, ग्राही, हार्मोन्स व दूसरे संरचनात्मक प्रोटीन होते हैं। प्राणी जगत में सर्वाधिक प्रचुरता में मिलने वाला प्रोटीन कोलेजन है और संपूर्ण जैवमंडल में सर्वाधिक प्रचुरता से मिलने वाला प्रोटीन रूबिस्को है। हम जो कुछ भी अध्ययन कर रहे हैं उसका अभ्यास करना बहुत अनिवार्य है। तो आपके अभ्यास के लिए कुछ प्रश्न हैं। पहला प्रश्न है, बृहत अणु क्या है, उदाहरण दीजिए। दूसरा प्रश्न, अम्ल में घुलनशील भाग में पाए जाने वाले यौगिकों का अणुभार कितना होता है। तीसरा प्रश्न, जीवों में सर्वाधिक बाहुल्यता से मिलने वाले रसायन का नाम लिखें। चौथा प्रश्न, प्राणी जगत में सर्वाधिक प्रचुरता में मिलने वाली प्रोटीन का नाम लिखें। पांचवा प्रश्न है, संपूर्ण जैवमंडल में सर्वाधिक प्रचुरता से मिलने वाले एंजाइम का नाम लिखें।
छठा प्रश्न, कवकों व संधिपाद प्राणियों के बाह्य कंकाल के घटक रसायन का नाम लिखें। सातवां प्रश्न, प्रोटीन क्या है, इनके कार्य लिखें। आठवां प्रश्न है, जब हम मंड का परीक्षण करते हैं तो वह आयोडीन के साथ नीला रंग देता है, जबकि सेलुलोज के साथ नहीं। ऐसा क्यों है, स्पष्ट कीजिए। नौवां प्रश्न है, डीएनए व आरएनए को फैलाकर लिखें। दसवां प्रश्न है, डीएनए व आरएनए में अंतर बताएं। प्रिय विद्यार्थियों, आज के सत्र में आपने जो कुछ भी सीखा है इसका स्वाध्याय करते रहें और अपने उद्देश्य की पूर्ति में सफल हों। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ शीघ्र ही आपसे पुनः मिलेंगे। धन्यवाद।